तो वो चीज़ आपको थोड़ा समझ के चलना पड़ेगा। जैसे इसमें लिखा है API SN। नमस्ते दोस्तों and welcome to my channel. यहाँ पे मैं आपको इंजन के बारे में और इंजन ऑयल के बारे में बताता हूँ। हर एक इंजन अलग मैन्युफैक्चरिंग के हिसाब से मैन्युफैक्चरिंग डेट अलग होता है और मैन्युफैक्चरर भी अलग होता है, तो सबका रिकमेंडेड ऑयल शायद से यही नहीं रहे। ये इसको बोलते हैं ऑयल ग्रेड। तो मेरा ऑयल ग्रेड है 10W50, मतलब 10 मतलब लोवेस्ट नंबर, यानी कि फॉर एग्जांपल कि आप यहाँ पे हो और विंटर सीज़न चल रहा है और आपके यहाँ पे लाइक लोवेस्ट टेम्परेचर 10 डिग्री सेल्सियस जा रहा है, तो ये उसका है, तो लाइक 10 डिग्री पे बाइक ईजिली स्टार्ट हो जाएगा। और दूसरा है 50, यानी कि अगर आप रेगिस्तान में गए, नॉर्मली मुंबई के अंदर तो 50 डिग्री सेल्सियस कभी नहीं होता है, मोस्टली 30 जाता है, लेकिन मे भी आप ऐसी जगह पर रहते हो जहाँ पे ज़्यादा हॉट हो सकता है या फिर आपका इंजन ज़्यादा हॉट हो सकता है, तो वहाँ पे ये ऑयल ग्रेड काम में आता है। तो जितने लोगों को ये डाउट था उसके रिगार्डिंग मैं आपको बताता हूँ। मोस्टली हीरो के बाइक्स में 10W30 use होता है, जिक्सर सुजुकी और होंडा में 10W40 use होता है, और साथ में I think so Yamaha में भी 10W40 use होता है। एग्जैक्टली मुझे आइडिया नहीं है, लेकिन जो भी रहेगा मैं नीचे कमेंट में टाइप कर दूंगा। दूसरा चीज़ मैंने एज ऑलरेडी पहले बताया था कि तीन तरीके के इंजन ऑयल आते हैं। एक होता है नॉर्मल इंजन ऑयल, दूसरा होता है सेमी सिंथेटिक और तीसरा होता है fully synthetic. Fully synthetic always price ही होता है, आप देख सकते हो यहाँ पे इसका प्राइस ऑलमोस्ट 1300 के आसपास का है। और दूसरे जो इंजन ऑयल होते हैं वो काफ़ी सस्ते होते हैं, लाइक 300 रुपये में सेम आपको मिल जाएगा सादा वाला, और 500 से लेके 600 रुपये में आपको मिल जाएगा सेमी सिंथेटिक। सेमी सिंथेटिक यानी कि सिंथेटिक और नॉर्मल इंजन ऑयल दोनों के बीच का मिक्सअप। ओके, अब यहाँ पे आप देख रहे हो यहाँ पे लेवल दिया है, तो डिपेंड करता है कि आपके इंजन में कितना ऑयल जाता है उसके हिसाब से। मेरे बाइक में मोस्टली 1700 ml जाता है, तो मेरे पास 1.5 लीटर है, तो मुझे एक्स्ट्रा एडिशनल 200 लीटर लगेगा। इंजन ऑयल का अगर आप गलत ग्रेड यूज़ कर रहे हो तो शायद से वारंटी में इश्यूज हो सकता है, लेकिन अगर आप इंजन ऑयल का ग्रेड सेम यूज़ कर रहे हो तो इंजन का वारंटी में या बाइक के वारंटी में कोई भी तरीके का प्रॉब्लम नहीं हो सकता है। मोस्टली कभी कभी आपको टॉपअप भी करना होता है। टॉपअप यानी कि फॉर एग्जांपल जैसे आपने बाइक ले लिया, बाइक चला रहे हो और बाइक चलाने के टाइम पे आपका इंजन ऑयल थोड़ा ख़त्म होते रहता है, तो जैसे ही इंजन ऑयल ख़त्म होते रहता है तो आपको यहाँ पे हमेशा एक कांच दिखाया जाएगा, तो जहाँ से आप पता कर सकते हो, या फिर किसी किसी बाइक में इसको खोल के आप ऊपर निकालोगे तो ऑयल लेवल पता चलेगा, तो उससे आप अपना ऑयल लेवल चेक कर सकते हो कि कितना ऑयल है आपके बाइक में। अगर वो लो के आसपास पहुंच गया तो आप एक नया इंजन ऑयल लेके उसमें फनल के ज़रिए ऐड कर सकते हो इंजन ऑयल, जितना मैक्सिमम लेवल तक हो सके उतने लेवल तक। 125 सीसी में मोस्टली इसके अंदर चेकिंग करने के लिए पिन होता है। अगर इसमें मेरे यहाँ पे तो ऑलरेडी यहाँ पे कांच दिया है, बाइक थोड़ा सा टेढ़ा खड़ा है इसलिए कम लग रहा है। अगर बाइक को मैं थोड़ा सा स्ट्रेट कर दूँ तो ये इंजन ऑयल फटाक से ऊपर आ जाएगा। मतलब अभी भी मेरे बाइक में इंजन ऑयल है, शायद से लो लेवल के आसपास का है, तो मुझे ऑलरेडी टॉपअप करना था। तो मैंने सोचा कि अदर देन लाइक सिर्फ टॉपअप किया जाए और वो भी ओल्ड इंजन ऑयल के साथ, तो मैं ये सोच रहा था कि नया इंजन ऑयल ही पूरा क्यों नहीं चेंज कर लूँ। इसीलिए मैंने ये मोतुल का नया इंजन ऑयल लिया। अमेज़ॉन से मैंने लिया था, लिंक इन the description. और मुझे यहाँ पर 1300 रुपये लिखे हैं, 1200 1255, पर मुझे लाइक 1100 रुपये में मिला, तो काफ़ी अच्छा है। मैंने मोतुल का ऑलरेडी यूज़ किया है और कैस्ट्रॉल और ये मैंने लाइक प्रीवियस होंडा के बाइक्स में यूज़ किया था, पर मुझे उसके बीच में इतना ज़्यादा परफॉर्मेंस डिफरेंस नहीं दिखा। जैसे अभी मोतुल का क्या चीज़ होने वाला है वो मैं जल्दी ही रिव्यू प्रेस अपलोड करूँगा, so please wait for it. इसमें फ़िलहाल वाइब्रेशंस हो रहे हैं, इंजन में से वियर्ड आवाज़ आ रहा है, रीज़न है इंजन ऑयल लेवल कम हो रहा है। तो ऑफकोर्स अगर लेवल कम होगा तो बराबर से लुब्रिकेट नहीं होगा। तो मेरा एक मेन रीज़न यही है इंजन ऑयल ऐड करने का कि मेरे बाइक का इंजन ऑयल लेवल कम हो चुका है, तो मुझे इसमें टॉपअप करना है। टॉपअप करने के रिगार्डिंग मैंने ये सोचा कि टॉपअप करने से बेटर है कि पूरा चेंज ही कर लिया जाए और एक बार देखते हैं क्या चीज़ है। मोस्टली जब भी आप इंजन ऑयल चेंज करते हो तो यहाँ पर इंजन ऑयल फ़िल्टर होता है, जो मैंने आपको ऑलरेडी पहले बताया था। आप ऑयल फ़िल्टर भी निकाल सकते हो और यहाँ से ऑयल डाल सकते हो, और बाकी डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको क्या क्या चीज़ें करनी है। यहाँ पे हर एक ऑयल का नंबर दिया रहता है, ठीक है। ये नंबर बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जो लिखा है वो आपके बाइक मैन्युफैक्चरर ने दिया है कि नहीं, तो वो चीज़ आपको थोड़ा समझ के चलना पड़ेगा। जैसे इसमें लिखा है API SN, SN मतलब लेटेस्टली API मतलब अमेरिकन पेट्रोल समथिंग कुछ तो है उसका फुल फॉर्म, और SN मतलब कौन से ईयर में मैन्युफैक्चर हुआ है या कौन सी ईयर की मोटरसाइकिल्स के लिए है। तो डोमिनार रिकमेंड करता है SJ और SN मैं उसमें यूज़ कर सकता हूँ, क्योंकि SJ somewhere around like old 2003-4 का कुछ रहेगा और SN मतलब लेटेस्ट, और मेरे बाइक का मैन्युफैक्चरिंग डेट लेटेस्ट है 2019 है बराबर, ऑफकोर्स, और 2019 रहेगा, उसमें मैं SN डाल सकता हूँ क्योंकि ये लेटेस्ट मॉडल के लिए है। इंजन टॉपअप के रिगार्डिंग मैंने आपको बता दिया कि आपको पहले अपना ऑयल लेवल चेक करना है और अगर रिक्वायर्ड हुआ तो ही आप इंजन ऑयल इसमें ऐड कर सकते हो। तो मैंने यही सोचा कि अदर देन थोड़ा सा ऐड करें, उसमें पूरा ही ऑयल चेंज कर लेते हैं। और एक और बात है कि इंजन ऑयल अगर ख़राब हो गया या ख़त्म हो गया है और कोई भी मैन्युफैक्चरर अगर आपने इंजन ऑयल ऐड किया तो कोई कुछ नहीं बोलेगा। अदर देन कंसिडर तो आप जाओ पर्सनली वहाँ पे और फिर वहाँ पे बाद में फ्यूचर में जाके चेंज करवा लो। तो और मेरे हिसाब से जितना मैंने मतलब अपने लाइफ में एक्सपीरियंस किया है, कोई भी ब्रांड या मॉडल मेकर कभी ऐसा नहीं बोलेगा कि तुमने ये इंजन ऑयल क्यों यूज़ किया और उसके वजह से तुम्हारा वारंटी अवॉइड हो चुका है। तो वारंटी से रिगार्डिंग कोई इशूज़ नहीं है। अदर देन तुम कोई अगर कोई और ग्रेड का यूज़ करो तो लाइक 20W50 मैं dominar में नहीं ऐड कर सकता क्योंकि मैनुअल पे रिकमेंड किया है 10W50, तो ऑफकोर्स आपको 10W50 ही लेना है। मैंने सोचा था पर्सनली इंजन ऑयल मैं चेंज करूँगा, लेकिन एक प्रॉब्लम हो चुका है कि मेरे पास यहाँ पे हेल्प करने के लिए कोई नहीं है। लाइक जिक्सर के टाइम पे मेरा फ्रेंड था, पर यहाँ पे एक्चुअली प्रॉब्लम यह है कि बहुत सारी चीज़ें लगेंगी और फ़िलहाल मेरे पास कोई भी हेल्प करने के लिए नहीं है। इवन मेरे पास इक्विपमेंट्स भी नहीं है। तो मैं सोच रहा हूँ कि मैं किसी मैकेनिक के पास जाके इसको ऐड करवा लूँ। खतरनाक स्लोप है यार। इंजन ऑयल डाल दिया है नया अंदर। Let's see क्या होता है। एक और बात बताना मैं भूल गया आपको कि वारंटी से रिगार्डिंग मैंने वो मैकेनिक से भी पूछा, वो स्पेशली सिर्फ और सिर्फ बजाज के parts, spare parts, original spare parts में डीलिंग करता है। तो उसने भी मुझे यही बोला कि लाइक बजाज ऐसा बोलता है, लेकिन अगर आप चलाते हो रास्ते में और कहीं पर अगर आपका बाइक का इंजन ऑयल ख़त्म हो जाता है या एनी प्रॉब्लम हो जाता है तो फिर आप क्या करोगे, बिना इंजन ऑयल के बाइक चलाओगे? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। वारंटी से रिगार्डिंग आपको टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, आप कोई भी इंजन ऑयल डाल सकते हो। सिर्फ आपको जो भी इंजन ऑयल ऐड कर रहे हो उसका ग्रेड सेम रखना है और मेक श्योर कि आपका इंजन ऑयल जो मैंने बताया API SJ वो उसके लेटेस्ट होना चाहिए, जिस तरीके से भी आपका मॉडल है वो। सो दोस्तों, thank you so much for watching. I hope so आपको ये वीडियो पसंद आया है, और अगर पसंद आया है तो प्लीज़ do like it. नए हो तो मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much, bye bye, ride safe, be safe, God bless.